नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और नए नए व्यंजनों का लुत्फ़ भी ले रहे होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही जल्दी और सिर्फ दो चीज़ों से बनने वाली स्पेशल कलाकंद मिठाई की रेसिपी। दोस्तों, ये मिठाई तो सबको बहुत ही पसंद है, लेकिन कई लोगों को लगता है कि बाज़ार में मिलावटी मिठाई बनने से लोग इसे खाने से पहले ही परहेज करते हैं, तो फिर क्यों ना हम इसे घर में ही बनाएँ, वो भी सिर्फ दो चीज़ों से। और इसमें मीठा भी आप अपने मन मुताबिक डाल सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे घर में छेना। इसे आप चाहें तो पनीर से भी बना सकते हैं, लेकिन पनीर से ये उतनी बढ़िया नहीं बनती है, तो इसे हम छेने से बनाएंगे और बिल्कुल ही सॉफ्ट छेने से। तो ये मिठाई बहुत बढ़िया बनके तैयार होगी। तो हमने एक लीटर लिया हुआ है फुल क्रीम दूध और इसे हमने आंच पे रख लिया हुआ है। अब हम लेंगे एक नींबू का रस। आप चाहें तो इसे विनेगर से भी दूध को फाड़ सकते हैं, लेकिन हमने नींबू का रस लिया हुआ है और उसमें डाला हुआ है पाँच से छः चम्मच नींबू के रस में पानी। और जब दूध में बॉयल आ जाए तो इसमें हम नींबू का पानी दो चम्मच डाल करके इसे मिक्स करते हुए छेने को फाड़ेंगे। इस तरह से आप देखेंगे कि छेना काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट सा फट चुका है, दूध अलग और पानी अलग हो गया है। अब हम इसे किसी सूती कपड़े की रुमाल या कपड़े पे छेने को डाल करके छान लेंगे, जिससे कि सारा ही छेना रुमाल पे ही आ जाए। अगर हम इसे छन्नी में डाल देंगे तो थोड़ा-थोड़ा ये नीचे की ओर छन्नी से चला जाएगा, इसलिए इसे हमने कपड़े में ही निकाला हुआ है। इसके बाद जो इसका पानी है इसे हम अलग कर लेंगे। इसके बाद हमने साफ़ पानी में सारा ही छेना डाल दिया हुआ है, जिससे कि अच्छे से मिक्स करते हुए फिर हम इसे छान लेंगे, जिससे कि छेने की सारी खटास अच्छे से निकल जाए, इसमें ज़रा भी खट्टापन न रह जाए। तो छन्नी को हम किसी बर्तन पे रख देंगे तो इसका एक्स्ट्रा पानी भी निकल के तैयार हो गया है। तो हमने एक प्लेट में सारी तैयारियां की हुई है। हमने थोड़े से पिस्ते लिए हुए हैं, छः से सात, छः से सात बादाम ली हुई है और छेना लिया हुआ है। इसके बाद हमने आधा कटोरी के ऊपर में थोड़ा सा चीनी लिया है और इलायची ली हुई है। तो हमने सारी तैयारियां पूरी की है। अब हम अपनी आंच पे रखेंगे एक पैन और इसके अंदर डालेंगे आधा लीटर के करीब में दूध। और जब दूध थोड़ा बॉयल होने लग जाएगा तो इसे हम चलाते हुए दूध को गाढ़ा करेंगे। दूध को हम खूब बढ़िया से गाढ़ा कर लेंगे। इसके बाद में जो हमने छेना फाड़ा हुआ है इसे मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो छेने को अच्छी तरह से फेंट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन छेना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, इसलिए हमने डायरेक्ट ही छेना डाला हुआ है। और छेने को दूध में डाल करके हम पकाएँगे। इसे हम लगातार चलाते हुए ही पकाएँगे। आप देखेंगे कि खूब बढ़िया से दूध के अंदर में मिक्स होता जाएगा और ये खूब बढ़िया से गाढ़ा हो चला है। बिल्कुल ही दूध और छेना एक हो चुका है। तो अब इसमें जो थोड़ा बहुत पानी रह गया है, इसे हम थोड़ा सा और भून लेंगे। इसे हम बहुत ज़्यादा भी नहीं भूनेंगे। इस स्टेज पर अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर टेस्ट के लिए और इसके बाद हम मिक्स करेंगे इसे। आप देख सकते हैं कि दूध और छेना मिक्स होने के बाद कितना सॉफ्ट सॉफ्ट है। इसके बाद हम इसमें मिठास के लिए डालेंगे चीनी। चीनी हम इसमें बहुत ही कम मात्रा में डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके अंदर में मीठा थोड़ा सा हल्का ही अच्छा लगता है। तो इसके अंदर जब हम चीनी डालेंगे तो चीनी थोड़ा सा पानी रिलीज़ करने लगती है, तो उसके पानी को हल्का सा भूनने के बाद इसे हम जमाएँगे। तो मेरी परफेक्ट सी रेसिपी तैयार हो गई है। तो इसे जमाने के लिए लेंगे हम एक ट्रे। आप चाहें तो इसे थाली में भी जमा सकते हैं। तो ट्रे को या थाली को जिसमें भी जमाएँ, इसे खूब बढ़िया से देसी घी से थोड़ा पहले ग्रीस कर लें। तो इसे हमने ग्रीस कर लिया हुआ है। इसके बाद तैयार मिक्सचर को इस तरह से हम फैला लेंगे और फैलाने के बाद थोड़ा सा दबा देंगे इस तरह से। इसे अच्छे से चम्मच से दबाने के बाद ये अच्छे से बढ़िया से सेट हो जाएगी। आप देखेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी सा आ रहा है क्योंकि ये सॉफ्ट ही रहती है, इसे हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनते हैं। इसके बाद जो हमने बादाम और पिस्ता लिया हुआ था उसे काट करके इस तरह से ऊपर में डाल लेंगे। तो इसके अंदर में आप ड्राई फ्रूट अपने मन मुताबिक डाल सकते हैं, लेकिन इसके अंदर में बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट भी नहीं अच्छा लगता अलग अलग तरीके का। अधिकतर लोग इसके अंदर में सिर्फ पिस्ता ही यूज करते हैं। तो कलाकंद की बर्फ़ी को जमने के लिए कम से कम सात से आठ घंटे का समय चाहिए होता है। अगर आप रात में बना रहे हैं तो सुबह में ये खूब अच्छे से जम के तैयार हो जाती है, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट मिठाई होती है। तो इसे जमने के लिए थोड़ी सी टाइम लगती है। तो कलाकंद का मतलब ही होता है बिल्कुल ही सॉफ्ट सॉफ्ट सी बर्फ़ी। अगर आपको जल्दी जमाना हो तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट सी कलाकंद की बर्फ़ी बनके तैयार हुई है, एकदम दानेदार सी। क्योंकि हमने इसे घर के छेने से बनाया हुआ है, इसलिए एकदम दानेदार कलाकंद बनके तैयार हुआ है। इस मिठाई को आप आठ से दस दिन तक रख करके खा सकते हैं। अगर आप इसे फ्रिज में रखते हैं तो इसे ढक करके ही रखें, नहीं तो ये टाइट हो जाएगी और ये मिठाई टाइट खाने में अच्छी नहीं लगेगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। अब इसे आप किसी त्यौहार पर या जब भी खाने का मन करे तब बनाइए, खाइए और अपने परिवार के लोगों को भी खिलाइए। तो देखा आपने कितना आसान है कलाकंद की सॉफ्ट सॉफ्ट और दानेदार मिठाई बनाना, और वो भी घर पर। तो मिलते हैं फिर किसी और रेसिपी के साथ। Thank you.